Hello guys and welcome to my YouTube channel Technical Uttar Pradesh. यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आप अपने Oppo A79 5G के फ़ोन में किसी भी ऐप को लॉक कैसे करेंगे और उसको fingerprint के द्वारा ओपन कैसे करेंगे। सबसे पहले फ़ोन के सेटिंग में आ जाओ। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे नीचे आएंगे, प्राइवेसी नाम से ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। प्राइवेसी पर क्लिक करने के बाद ऊपर देखेंगे राइट साइड प्राइवेसी नाम से ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप लोग क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को app lock फर्स्ट ऑप्शन मिल जाता है, आपको app lock पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग app lock पर क्लिक करते हो तो app lock पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको गोट it पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पे देख सकते हैं सारे एप्लीकेशन दिख रहे हैं, लेकिन पहले जो ऊपर वाला एप्लीकेशन app lock है इसको ऑन कर दीजिए। जैसे ही ऑन करेंगे यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन दे देगा, यानी पासवर्ड बनाने के लिए कहेगा। तो इस पर क्लिक करके आप अपना दोस्तों यहाँ पे पहले तो पासवर्ड बना लीजिए। शायद आपको ब्लैक स्क्रीन दिखा रहा होगा क्योंकि यहाँ पे दोस्तों पासवर्ड बनाते समय ब्लैक स्क्रीन दिखाता है स्क्रीन रिकॉर्डिंग में। तो यहाँ पे कुछ नहीं करना, सिंपली आपको अपना पासवर्ड बना लेना है। जैसे ही दोस्तों आप लोग पासवर्ड बना लेंगे, इसके बाद चलिए आप, आपको दिखाएंगे आगे क्या करना है। अब पासवर्ड बन चुका है। अब यहाँ पे जिस भी ऐप को लॉक करना है सिंपली यहाँ से ऑन करिए और फटाफट ऑन करिए। इस तरीके से आप देखेंगे ये एप्लीकेशन लॉक हो चुके होंगे। तो यहाँ पे राइट साइड ऊपर की तरफ कॉर्नर में सेटिंग के आइकन पे क्लिक करके आप यहाँ पे आप एक प्राइवेसी पासवर्ड का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करके चेंज भी कर सकते हैं। अदर अनलॉक मेथड है जो सबसे नीचे, इस पर क्लिक करके fingerprint के ऑप्शन को ऑन कर देंगे तो आप इनको fingerprint के द्वारा अनलॉक भी कर पाएंगे जिसको लॉक किए हैं।